आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ वर्ल्ड और मैं मौजूद हूँ विधानसभा के पडरौना में, जो कि यहाँ पे एक हमारे साथ हिंदू नेता कहे जाने वाले राजन जायसवाल जी हैं और मैं आज उनसे बात करने वाला हूँ, जो कि swami Prasad maurya ने हमेशा विवादित बयानों से घिरे रहते हैं, जैसे कि कभी गौरी गणेश को लेकर के, कभी ramcharitmanas को लेकर के, और कल का जो बयानबाजी किए हैं कि आ, राम जी के नाम को लेकर के वो बयानबाजी किए हैं, हिंदू विरोधी नारे लगाया करते हैं। तो मैं इनसे जानूंगा कि आखिर क्यों मौर्य जी का विवादित बयान आया करता है और इस पर क्या कहना चाहेंगे। सबसे पहले आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो
मौर्य जी जो विवादित बयान दे रहे हैं, हिंदू विरोधी नारे लगा रहे हैं, इस पे क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए, हिंदू सनातन धर्म में उन्होंने जन्म लिया है और कहीं ना कहीं उनके पूर्वजों की हिंदू धर्म में आस्था रही होगी, नहीं तो धर्म परिवर्तन भी कर लिए रहते, तो उन्होंने ऐसा तो किया नहीं।
जी। जी जी। हम्म हम्म। हम्म।
हिंदू सनातन धर्म में रहते हुए अपने हिंदू देवी देवताओं का विरोध करना, इससे बड़ा पाप क्या हो सकता है।
हम्म। हम्म।
हम जिस धर्म में पैदा हुए, हम जिस धर्म को मानते हैं, और उसमें अपने धर्म के देवी देवताओं को हम अशोभनीय टिप्पणी करें। ramcharitmanas हम लोग का पवित्र ग्रंथ है, भगवान श्री राम हम लोग के आराध्य देव हैं,
हम्म। हम्म।
और उनका विरोध और उन पर टिप्पणी करना ये कहीं ना कहीं मानसिक दिवालियेपन का परिचायक है।
हम्म।
और इसमें समाजवादी पार्टी बखूबी माननीय मौर्य जी का इस्तेमाल कर रही है। हमको लगता है कि जब पूरा इस्तेमाल कर लेगी तो उनको भी पार्टी में से रास्ता दिखाने का काम करेगी।
हम्म।
केवल अपना उल्लू सीधा करने का काम समाजवादी पार्टी कर रही है।
ऐसा ऐसा क्यों होता है कि मौर्य जी जब सपा में थे तब गौरी गणेश को लेकर के टिप्पणी किए थे, उसके बाद जब भाजपा में आए तो हिंदू का सपोर्ट में थे, अभी जब जैसे सपा में गए उसके बाद से फिर अभी विवादित बयान उनके आने लगे, ऐसा क्यों होता है?
देखिए, धर्म को राजनीति से नहीं जोड़ना चाहिए।
जी।
राजनीतिक व्यक्ति किसी धर्म के बारे में अमर्यादित टिप्पणी नहीं करता, लेकिन इनकी मैं स्थिति अब तक नहीं समझ पाया।
हम्म।
जब बहुजन समाज पार्टी में पार्टी में थे तो गौरी गणेश की के बारे में अभद्र टिप्पणी की, और आज समाजवादी पार्टी में तो ramcharitmanas का विरोध कर रहे हैं, टिप्पणी कर रहे हैं, भगवान श्री राम पर टिप्पणी पर कर रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो मैंने पहले भी कहा कि हिंदू सनातन धर्म में जो लोग पैदा हुए हैं, ऐसी अशोभनीय टिप्पणी नहीं करनी चाहिए, नहीं तो हिंदू धर्म छोड़ के कोई अन्य धर्म ग्रहण कर लेना चाहिए।
अभी आपने कहा कि हिंदू धर्म छोड़ के अन्य धर्म कर लेना चाहिए, कहीं ये आप विवादित बयान तो नहीं दे रहे हैं उनको लेकर के?
अच्छा ये बताइए कि हम जिस धर्म के हैं उसी को हम अपशब्दों का प्रयोग कर रहे हैं, अपने देवी देवताओं का जो हमारे आराध्य देव हैं उनका हम टिप्पणी कर रहे हैं।
जी। हम्म।
ramcharitmanas जो हमारा ग्रंथ है, पूजनीय है, जिसको हम मंदिर में रख के डेली पूजा करते हैं, फूल चढ़ाते हैं, पढ़ते हैं, उससे जो कुछ मिलता है सीखते हैं, उसको उसका मार्गदर्शन में हम लोग काम करते हैं, तो उसका विरोध करेंगे तो निश्चित रूप से दिवालियापन है और बहुत ज़्यादा दिक्कत है हिंदू सनातन धर्म से।
हम्म। हम्म।
तो उस धर्म को छोड़ के दूसरे धर्म को अपना लीजिए और उसकी महिमा मंडित करिए, तो फिर कोई आपका विरोध नहीं करेगा।
अच्छा।
लेकिन आप उसी धर्म में हैं, उसी धर्म में पैदा हुए, और उसी का विरोध कर रहे हैं, तो ये तो कहीं से उचित नहीं है। और एक बड़े नेता होने के नाते ऐसी स्थिति आपके मानसिक रूप से बीमार है, इसको दर्शाता है।
तो मौर्य जी को आ, कल देखा गया कि उनके जो मंच के पीछे राष्ट्रीय अध्यक्ष भी बैठे हुए थे। राष्ट्रीय अध्यक्ष ने अभी कुछ इस पे अपनी सफाई नहीं दी है कि धर्म को लेकर के ऐसा विवादित बयान नहीं देना चाहिए। फिर आप उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष को क्या कहना चाहेंगे कि वो कहीं ना कहीं हमको लग रहा है संरक्षण दे रहे हैं इसके पीछे?
देखिए, समाजवादी पार्टी को एक बढ़िया प्रवक्ता मिल गया है।
जी।
समाजवादी पार्टी पहले भी हिंदू धर्म के विरोध में तो उनके तमाम ऐसे नेता रहे हैं जो इस समय जेल के अंदर हैं, तो वो तो प्रवक्ता जेल के अंदर चले गए, नहीं तो बुलडोजर चल रहा है, अब कोई प्रवक्ता बचा नहीं। तो अखिलेश यादव जी की पार्टी, अखिलेश यादव जी माननीय मौर्य जी को बखूबी भजा रहे हैं और जब पूरा उनका इस्तेमाल कर लेंगे तो निश्चित रूप से उनको बाहर का रास्ता दिखा देंगे।
अभी आपने कहा कि बुलडोजर चल रहा है, बाबा का बुलडोजर अपराधियों पे चल रहा है। क्या राम जी का नाम लेकर के swami Prasad maurya ने जो कि मिले मुलायम कांसीराम हवा में उड़ गए जय श्री राम का नारा जो दिया है कल का, तो क्या राम जी का बुलडोजर इन पे चलेगा, ऐसा लगता है आपको?
देखिए, मैंने पहले कहा कि हिंदू सनातन धर्म में वो पैदा हुए, हिंदू सनातन धर्म के मानने वाले हैं और इस तरह की टिप्पणी अपने आराध्य देव के खिलाफ, उनके खिलाफ टिप्पणी करना, सीधे लड़ाई वो लड़ रहे हैं, तो अब इससे बहुत कुछ हमारा कहना उचित नहीं होगा, भगवान भी कहीं ना कहीं से देख रहे होंगे।
तो भगवान का बुलडोजर चलता है तो कोई बचता नहीं है, लेकिन
देखिए देखिए वो बुलडोजर तो बाबा जी का बुलडोजर तो जमीन पर चल रहा है, अपराधियों के खिलाफ चल रहा है, जो अवैध कब्जे उनके खिलाफ चल रहा है, लेकिन जो ऊपर वाला बुलडोजर वो दिखता नहीं है, वो कब किसके ऊपर चल जाएगा ये कहीं दिखता नहीं है।
हम्म। हम्म।
वो तो भगवान कृपा है, जो भजन करता है उसकी अलग व्यवस्था है और जो गजन करता है उसकी अलग व्यवस्था है।
तो मतलब आप swami Prasad maurya को मतलब ले करके कैसे देखते हैं कि मतलब?
देखिए, swami Prasad maurya जी एक बड़े नेता हैं, सम्मानित नेता हैं, हमारे पार्टी ने बहुत सम्मान दिया था और हमारे सदर पडरौना से विधायक तीन तीन बार जो विधायक रहे, कैबिनेट मंत्री भारतीय जनता पार्टी ने बनाया, अच्छे नेता हैं, लेकिन पता नहीं क्यों समाजवादी पार्टी में जाने के बाद अब क्या उनकी व्यवस्थाएं कैसे इतनी बिगड़ गई हैं कि सीधा अटैक, सीधा विरोध हिंदू सनातन धर्म का ही करने पर तुले हुए हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
अब इसमें क्या समाजवादी पार्टी क्या राजनीतिक अपनी छवि किस तरह की बनाना चाहती है, क्योंकि उसके भी जो मूल वोटर हैं वो यादव बिरादरी के लोग हैं और यादव बिरादरी के लोग भी बहुत श्रद्धा से भगवान कृष्ण की पूजा करते हैं, उनको अपना अर्घ्य मानते हैं।
हम्म।
तो निश्चित रूप से ऐसे पार्टी में रह के और इस तरह की बयानबाजी मैं समझ नहीं पा रहा हूँ, खुद समझ से परे है और लगता है कि प्रवक्ताओं की कमी हो गई है। जो हिंदू विरोधी लोग कुछ हुआ करते थे समाजवादी पार्टी में तो तो जेल के अंदर है, तो अब माननीय मौर्य जी ही मिले हैं तो समाजवादी पार्टी उन्हीं का इस्तेमाल कर रही है, अब पूरा पूरा इस्तेमाल कर रही है।
हम्म। अच्छा।
हमको लगता है कि आने वाले समय में जो धर्म का विरोध करेगा, जो भगवान राम का विरोध करेगा, बसपा ने किया समाप्त हो गई, कांग्रेस पार्टी ने किया आपके सामने समाप्त हो गई। अब समाजवादी पार्टी का भी हमको लगता है कि धीरे धीरे समापन के दौर में है। तो जो विनाश काले विपरीत बुद्धि, जैसे ऐसे लोग दिमाग में भगवान कृपा है, जो पार्टी की दशा है वैसा ही उनकी बोल है, धीरे धीरे लोग अपने आप जमीन पे आ जाएंगे।
तो हमारे साथ राजन जायसवाल जी मौजूद थे। आ, राम विरोधी नारे जो कल के लगे हुए हैं, swami Prasad maurya ने लगाया है, उसको लेकर के आ, ये जवाब दे रहे थे। और आप swami Prasad maurya के बारे में क्या सोचते हैं और राम विरोधी नारे के बारे में जो नारा लगाए हैं उसके बारे में क्या सोचते हैं, हमें आ, अपना राय ज़रूर कमेंट बॉक्स में करके बताएं। और वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन तक पहुंचे और उनको समझ आ सके कि उन्होंने क्या कहा है। जय हिंद।